कंगना रनोत पर भारी पड़ा पंजाब का पुत्तर बॉलिवुड की कुईन कंगना को पंजाबी शेर ने सुनाई खरी-खरी जी हाँ फार्मस प्रोटेस्ट को लेकर पंजाबियन बॉलिवुड आक्टर आंड सिंगर दिलजीत दुसान और कंगना रनोत के बीच ट्विटर पर काफी तूटू मैमे हुई जहां कंगना दिलजीत को नीचा दिखाने के लिए उन्हें करन जोहर का पालतू और चम्चा कहने लगी तो वहीं दिलजीत ने भी कंगना को अपने पंजाब के पुत्तर का असली मजा चकाते हुए करारा जवाब दिया और अब कंगना और दिलजीत की ये जंग बॉलिवुट से लेकर पंजाब फिल्म फ्रेटिनिटी में बहुत बड़ा मुद्दा बन गई है सोशल मीडिया पर कंगना और दिलजीत के फैंस भी आपस में उलज गए हैं लेकिन इस लड़ाई में पंजाब फ्रेटिनिटी ने दिलजीत दुसांच को अपना पूरा पूरा सपोर्ट दिखाते हुए कंगना को लतार लगाई है आप भी देखें कि पंजाब से लेकर बॉलिवुड में से कौन कौन से स्टार्स दिलजीत के सपोर्ट में आए स्वारा भासकर दिलजीत दुसांच इस स्टार दिलजीत आक्चुली कूब्रा सेट आई लव दिलजीत दुसांच एन प्रेडिक्स पंजाबी सिंगर जसी लिखते हैं दिलजीत पाजी तुसी बहुत वध्या काम कर रही हूँ कंगना दा एजेंडा ही आंदोलन तो ध्यान डाइवर्ट करना है ए अपने मकसद च्यों कामियाब हो रही है तुसी इसनू रिप्लाई ना देओ ए बहुत चलाख लोक ने एदे नाल भी गल करांगे ए एक बार सादा किसानी वाला मसला सौल हो जावे Hashtag किसान की बात Mika Singh I used to have immense respect for Kangana or not I even tweeted in support when her office was demolished I now think I was wrong Kangana being a woman You should show the old lady some respect If you have any etiquette then apologize Shame on you Hashtag Farmers Anubhav Sina Joe Bole Soni Haal Vishal Dadlani Good on you दिलजी दोसांच एक सही कॉस के लिए सही बंदे ने सही बात कह दी 100% jurist Hashtag Stand Without Farmers हिमानशी खुराना अगर इस बुज़ुर्ग औरत ने पैसे लिए हैं रीड में शामिल होने के आपने कितने पैसे लिए सरकार को डिफेंड करने के बही जाहिर है कि दिलजी दोसांच को पंजाब से लेकर बॉल्वुड स्टार्स का पूरा सपोर्ट मिल रहा है और अब जंदा भी दिलजीत का साथ दे रही हैं यही वजा है कि ट्विटर पर इस समय दिलजीत डिस्ट्रोइस कंगना और दिलजीत वर्सिस कंगना जैसे ट्रेंड सोशल मीडिया पर चल रहे हैं वैसे आपको क्या लगता है दिलजीत और कंगना की इस लड़ाई में कौन सही है और कौन गलत और आप किस की साइड है शेर कीजे अपनी राए नीचे कमेंट सेक्शन में